नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. दोस्तों, सीडीएसएल ने एक additional security measure of CDSL T PIN निकाला है, जिसमें कि एक अथॉरिटी मिलती है आपको अपने स्टॉक्स को अपने कन्वीनियंस में सेल करने की, वो भी विद फुल प्रोटेक्शन। तो CDSL TPIN क्या है, पहले तो हम लोग समझ लेते हैं what is CDSL T PIN. तो भाई अभी तक जिन लोगों को, जिन लोगों पुराने you know जिन्होंने नवंबर 2019, नवंबर 2019 से पहले अकाउंट खोला हुआ है, वो लोग जानते हैं कि जिन जो भी लोग अकाउंट खोलते थे उनको एक पावर ऑफ अटॉर्नी सबमिट करनी पड़ती थी ब्रोकर को, that is Zerodha को duly signed ink signed copy submit करनी पड़ती थी। तो क्या होता है, जब भी आप you know stocks को खरीदते हो तो वो आपके डीमैट अकाउंट में जाता है और डीमैट अकाउंट आपका बैंक अकाउंट की तरीके होता है, जिसमें कि आप स्टॉक्स को खरीद तो सकते हो लेकिन स्टॉक्स को निकालने के लिए अथॉरिटी चाहिए। तो ये अथॉरिटी कहाँ से आती है? ये अथॉरिटी होती है पावर ऑफ अटॉर्नी। लेकिन कई लोग समझते हैं ये पावर ऑफ अटॉर्नी देना सही नहीं है, हो सकता है मेरे स्टॉक्स को सेल कर दिया जाए मेरी परमिशन के बिना। तो सीडीएसएल ने भी इस बात को ध्यान में रखते हुए ये कदम उठाया है, जिसमें कि आपके पास पूरा कंट्रोल है कि पूरे के पूरे स्टॉक्स आपके पास ही रहेंगे और आपके परमिशन के बिना सेल नहीं किए जा सकते। तो आपको क्या करना होगा, आपको एक पिन जनरेट करना होगा दोस्तों, और उस, उसको कहते हैं CDSL TPIN। कैसे जनरेट करेंगे वो भी जानेंगे। और ये बता देना चाहता हूं कि जिन लोगों ने already power of attorney submit कर दी है तो उनको इसको जनरेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनके लिए ऑटोमेटेड है। आपको मालूम होना चाहिए अब इसकी पावर अटॉर्नी का यूज़ क्या होता है। अगर आपने कोई स्टॉक को सेल किया तो जो भी स्टॉक सेल होता है वो आपके अकाउंट से निकल करके एक्सचेंज में देने की जिम्मेदारी किसकी होती है? ब्रोकर की। ब्रोकर कौन? ज़ेरोधा की। तो आपके सीडीएसएल के अकाउंट से, डीमैट अकाउंट से निकालना और निकाल करके डिपॉजिटरी है सीडीएसएल, सीडीएसएल निकाल के एक्सचेंज को देने की जिम्मेवारी ब्रोकर की होती है। लेकिन अगर आप पावर अटॉर्नी नहीं देंगे तो ब्रोकर नहीं दे पाएगा, इसलिए आप अपना सेल एग्जीक्यूट नहीं कर पाओगे। अगर आपने नवंबर 2019 के बाद में अकाउंट खोला है और अगर आपने टी पिन जनरेट नहीं किया तो आपको टी पिन जनरेट करना ज़रूरी है। तो टी पिन को कैसे जनरेट करेंगे वो भी सीखेंगे, और ताकि you know आपके पास खुद ही अथॉरिटी रहे कि आप अपने स्टॉक्स को डायरेक्टली एक्सचेंज को देने के लिए ब्रोकर को हैंड ओवर कर सको इन पर्सन। इन पर्सन मतलब कि खुद ऑथराइज करके। तो दोस्तों कैसे हम लोग करेंगे ये जानेंगे। सबसे पहले तो हम लोग जाएंगे इस लिंक के नीचे, इस लिंक के नीचे you know इस, इस लिंक को भी मैं आपको दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप अपने टाइम पर जा करके you know अपने CDSL TPIN को जनरेट कर सकें। इसमें दो लिंक दिए हुए हैं, generate new CDSL TPIN या फिर change your existing CDSL T PIN.
सपोज़ आज नहीं, आज से दो चार, दो साल, तीन साल बाद हो सकता है you know छः महीने बाद आपको लगे कि मुझे अपने टी पिन को चेंज करना चाहिए या फिर मैं अपना टी पिन भूल गया हूँ, कैसे जनरेट करूँ, तो आपको इसी पेज पे आना है और क्लिक कर देना है। पेज आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप कभी भी आकर के इसको विजिट कर सकते हैं और इसको क्लिक करके जनरेट कर सकते हैं। तो अब हम लोग जानते हैं भाई कैसे जनरेट करना है, तो आपको स्ट्रेट अवे जाना है इस generate new C D S L T PIN पे। जैसे आप इसको क्लिक करोगे, भाई ये लिंक है, this is a link, तो as soon as you click it एक नया विंडो खुलेगा। अब विंडो कौन सा खुलेगा वो देख लेते हैं। पहले तो हमने इसको क्लिक किया, window is going to open. तो इस तरह का विंडो खुलेगा, इसमें आपसे मांगेगा B O I D and PAN. अब ये बी ओ I D क्या चीज़ होता है उसको देख लेते हैं। तो बी ओ I D होता है 16 डिजिट का नंबर, जो कि आप जब अपने ज़ेरोधा के काइट ऐप पे जाएंगे, यहाँ पर आपका यूज़र नेम होता है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फिर से एक यूज़र इंटरफेस आएगा, जिसको कि आप प्रोफाइल में जा करके यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, this window will get open. अब इस विंडो में आपको काफ़ी सारे आपके पर्सनल डेटा दिए होते हैं। जो डीमैट बी ओ दिया है, this is sixteen digit number, जो कि आपको कॉपी करना है, या तो यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज इसको नोट कर सकते हैं और नोट करके इसको यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको लिखना होगा पैन, जो कि आपने यहाँ पर सबमिट किया हुआ है। इनफैक्ट वो पैन भी अगर आप भूल रहे हैं तो यहाँ पर पैन का नंबर भी दिया है, तो इसी पैन नंबर को आप जाकर के यहाँ पे फीड कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको करेंगे नेक्स्ट, तो उसके बाद एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को फीड करेंगे। ओटीपी को फीड करने के बाद आपके मोबाइल नंबर जो कि आपने रजिस्टर कराया है उसका डेटा भी ये दिया हुआ है, यही जो मोबाइल नंबर है इसमें आएगा आपका, आ, आपका टी पिन और आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भी आपका टी पिन आ जाएगा। सो दोस्तों बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है उसका। जब भी आपको सेल एग्जीक्यूट करना है आपको अपना टी पिन एंटर करना है। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन रह गए हैं तो वो जो मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया उसमें कई सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्वेश्चंस के आंसर्स दिए हुए हैं, तो you can go and visit that and that's a very very important document. और रिलेटेड कोई क्वेश्चन हैं तो you can always let me know in the comment section, I will be more than happy to answer. Thank you so much friends for watching. और येस, अगर आप लोगों ने अभी तक ज़ेरोधा का अकाउंट नहीं खोला है या खोलना चाहते हैं, the link is there right in the description. Thank you so much friends for watching and bye bye for now.